मजनू मूवी रिव्यू 2016 में रिलीज हुई मजनू विरिंची वर्मा द्वारा निर्देशित एक तेलुगू रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा है जिसमें नानी मुख्य भूमिका में है यह फिल्म आदित्य नानी द्वारा अभिनीत के जीवन के इर्दगिर घूमती है जो एक खुशमिजास सहायक निर्देशक है जो अपने जीवन के अलग-अलग चर्नों में दो महिलाओं के प्यार में पड़ जाता है जिससे उसके नीजी और पेशेवर जीवन में जटिलताएं पैदा होती है फिल्म की कहानी रोमांस हास्य और भावनात्मक गहराई का मिश्रण है जिसने इसे नानी के करियर की एक यादगार फिल्म बनने में मदद की कहानी हैदराबाद में एक सहायक निर्देशक आदित्य से शुरू होती है जो इंजिनेरिंग सनातक सुमा प्रिया श्री द्वारा अभिनीट से मिलता है और उससे प्यार करने लगता है उनकी प्रेन कहानी खूबसूर्ती से खिलती है लेकिन कई रिष्टों की तरहें गलतफमी के कारण इसमें भी रुकावट आती है सुमा आदित्य को छोर देती है और वे अलग हो जाते है दिल तूट जाने के बाद आदित्य अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ जाता है हाला कि वह अपने असफल रिष्टे से बहुत प्रभावित रहता है आदित्य की जिन्दगी में तब मोर आता है जब उसकी मुलाकात किरण अनु इमैनुएल द्वारा अभिनीत से होती है जो एक सहकर्मी की बहन है और वे धीरे धीरे एक दूसरे के लिए भावनाएं विट्सित करते हैं हाला कि जब किरण को आदित्य के सुमा के साथ अतीत के बारे में पता चलता है तो वह उनके रिष्टे को लेकर जिजगती है दूसरी और आदित्य खुद को सुमा के लिए अपने पिछले प्यार और किरण के साथ अपने नए रिष्टे के बीच फनसा हुआ पाता है कहानी तब और भी दिल्चस्प हो जाती है जब आदित्य की भावनात्मक यात्रा में दोनों महिलाओं के लिए अपनी भावनाओं को समेटने की कोशिश करते हुए आगे बढ़ती है कहानी को गती देने वाला तत्व आत्मचिंतन और विकास का तत्व है क्योंकि आदित्य अपने जीवन के विकल्पों को समझने की कोशिश करता है फिल्म एक तरफा प्यार, दूसरे मौके और रिष्टों की जटिलताओं के विशय को तलाशती है जबकि यह सब एक हलके फुल के अंदाज में किया गया है नानी, जिन्हें अक्सर तेलुगु सिनेमा के एक नेचुरल स्टार के रूप में जाना जाता है, अपने सहज आकर्शन और दर्शकों से जुडने की क्षमता के साथ मजनु में चमकते हैं आदित्य का उनका चितरन सुक्ष्म है, जो चरित्र में हास्य और भावनात्मक भार दोनों लाता है नानी के पास प्रामानिक्ता के साथ लड़के नेक्स्ट दोर भूमिकाओं को चितरित करने का हुनर है, और मजनु में वह कॉमेडी और भावना के सही संतुलन के साथ संधर्शरत प्रेमी की भूमिका निभाते हैं नानी की कॉमेडी टाइमिंग फिल्म के मुख्य आकर्शन में से एक है वह उन द्रिशों में हास्य डालने में सक्षम है, जो अन्यथा भावनात्मक रूप से भारी होते, प्रोमास और कॉमेडी का एक अनूठा मिश्रन बनाते हैं, जो फिल्म के स्वर को परिभाशित करता है प्रिया श्री और अनू इमैनुवेल दोनों के साथ उनकी केमिस्ट्री अच्छी तरह से काम करती है, जो प्रेम त्रिकोन में गहराई जोडती है, जो कथा का मूल है पूरी फिल्म में नानी का चरित्र लापरवाह और हलके फुलके से गहरे आत्मनिरीक्षन और परिपक में बदल जाता है इस विकास को आश्वस्त रूप से चित्रित किया गया है, जो आदित्य को एक भरोसे मंद और सहानुभूती पूर्ण चरित्र बनाता है चाहे वह दिल तूटने के द्रिश्य हो या आत्मसाक्षातकार के क्षण हो, नानी ऐसा प्रदर्शन करते हैं, जो दर्शकों के साथ गूजता है प्रिया श्री और अनु इमैनुवेल सहित सहायक कलाकार फिल्म में महत्वपूर्ण मूले जोडते हैं सुमा के रूप में प्रिया श्री अपनी भूमिका में मासूमियत और भेद्यता की भावना लाती हैं, जो फिल्म के पहले भाग में नानी के चरित्र को पूरी तरह से पूरक बनाती है वह एक ऐसी महिला के दर्द को दर्शाती है, जो अपने रिष्टे में गलत महसूस करती है, जिससे आदित्य के जीवन से उसका बाहर निकलना भावनात्मक रूप से प्रभावशाली हो जाता है किरन की भूमिका निभाने वाली अनु इमैनुएल सुमा के विपरीथ है वह आत्म विश्वासी, स्वतंत्र है और आदित्य के जीवन के नए अध्याय का प्रतिनिधित्व करती है किरन के रूप में अनु का चितरन अधिक जमीनी है और वह नानी के साथ शांदार ओनस्क्रीन के मिस्ट्री साजा करती है उनका किरदार आदित्य के आंतरिक संघर्ष के लिए उत्प्रेरक का काम करता है जो उसे सुमा के लिए अपनी अनसुलजे भावनाव का सामना करने के लिए मजबूर करता है वेनेला किशोर और अन्यसहित सहायक कलाकार हास्यपूर्ण राहत प्रदान करते हैं खास कर उन क्षणों में जब फिल्म बहुत अधिक नाटकी होने का जोखिम उठाती है। उनकी मौजूदगी फिल्म के हलके फुलके लहजे को बनाए रखने में मदद करती है। जिससे यह सुनिश्चित होता है कि मजनु कभी भी अपने भावनात्मक विशेओं से बोजिल महसूस न करे। विरिंची वर्मा जिन्होंने पहले सफल फिल्म उयाला जमपला का निर्देशन किया था, मजनु में अपना अनुठा स्पर्श लेकर आये हैं। उनका निर्देशन चरित्रचालित कहानी कहने पर केंद्रित है, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि पात्रों की भावनात्मक चाप फिल्म का केंद्र बिंदु बनी रहे। पटकता अच्छी तरह से गतिमान है, जिसमें हास्य, रोमास और नाटक के क्षण सहजता से बुने गए हैं। फिल्म में समबाद तीखे और मजा किया हैं, खासकर नानी की अपने सहतलाकारों के साथ बातचीत में। हास्यपूर्ण आदान प्रदान फिल्म को मनोरंजक बनाता है, यहां तक की इसके अधिक गंभीर क्षणों के दौरान भी। निर्देशक कॉमेडी और कहानी के भावनात्मक मूल के बीच संतुलन बनाने में काम्याब होते हैं, जो रोमेंटिक ड्रामा में एक मुश्किल काम है। फिल्म की कथा कुछ हिस्सों में गैर रेखिये है, जिसमें आदित्य की कहानी बताने के लिए फ्लैश बैक का इस्तिमाल किया गया है। कहानी कहने का यह तरीका सस्पेंस बनाने और दर्शकों की रुची बनाए रखने में मदद करता है, क्योंकि वे धीरे-धीरे आदित्य के अतीत और उसकी वर्तमान दुर्दशा के कारणों के बारे में अधिक जान पाते हैं। गोपी सुन्दर द्वारा रचित संगीत फिल्म के लिए माहौल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मजनु के गाने हलके और मधुर हैं, जो फिल्म के समगर अनुभव के साथ अच्छी तरह से मेल खाते हैं। कल्लुमूसी और ओय मेघमाला जैसे ट्रैक विशेश रूप से लोगप्रिय थे, जो फिल्म के रोमांटिक विशय को पूरक बनाते हैं। गोपी सुन्दर का बैक ग्राउंड स्कोर प्रमुख द्रिशों में भावनात्मक गहराई जोडता है, जिससे दर्शकों का किरदारों की यात्रा से जुडाव बढ़ता है। ज्यानशेखर द्वारा की गई सिनेमेटोग्राफी जीवन्त और आकरशक है। फिल्म को खूबसूरत जगहों पर शूट किया गया है, जो रोमांटिक और सपनों वाले माहौल को और भी बढ़ा देता है। फिल्म में इस्तिमाल किये गए रंग पैलेट गर्म और आकरशक हैं, जो कहानी की हलकी फुलकी प्रकृती को दर्शाते हैं। फिल्म के विजूल ट्रेटमेंट सुन्दर प्रिष्ठ भूमी के साथ मिलकर कथा में एक ताजा और युवा एहसास जोडते हैं। मजनू को रिलीज होने पर आलोचकों और दर्शकों दोनों से सकारात्मक समीक्षा मिली। नानी के अभिनय की विशेश रूप से बहुत प्रशंसा की गई, जिसमें कई लोगों ने उनके करिश्मे और स्वाभाविक अभिनय के साथ फिल्म को आगे बढ़ाने की उनकी क्षमता पर प्रकाश डाला। हास्यक रोमास और भावनात्मक गहराई के मिश्रन वाली फिल्म ने दर्शकों को खूब प्रभावित किया, जिससे यह बॉक्स ओफिस पर सफर रही। इस फिल्म ने अनु इमैनुवेल को तेलुगु सिनेमा में एक होनहार प्रतिभा के रूप में स्थापित करने में भी मदद की और नानी की एक विश्वसनिये और भरोसे मंद स्टार के रूप में प्रतिष्ठा को और मजबूत किया। नानी की फिल्मोग्राफी में सबसे आकर्शक और दिल को छू लेने वाली रोमांटिक कॉमेडी में से एक मजनु एक अभिनेता के रूप में उनकी बहुमुखी प्रतिभा को प्रदर्शित करती है। निशकर्श के तौर पर मजनु एक रमनिय रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा है जिसमें नानी के स्वाभाविक आकर्शन, सहायक कलाकारों के दमदार अभिनय और आकर्शक कहानी कहने का तरीका शामिल है। अपने भरोसे मंद किरदारों, मजाकिया समवादों और भावनात्मक गहराई के साथ यह फिल्म प्यार और विष्टों की जटिलताओं को तलाशते हुए मनोरंजन करने में काम्याब होती है।